हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित आप सबका आपके चहीते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें जब भी कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी सताती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम वो सारी चीज़ें हमारे फ्रेंड्स या फिर फैमिली के साथ शेयर करते हैं। पर दोस्तों, जब भी हमें कोई सेक्स से जुड़ी परेशानी सताती है तब हम ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि इस बारे में बात करने में हमें शर्म आती है, हम झिझकते हैं। पर दोस्तों, अब शर्माने की और झिझकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके सारे सेक्स रिलेटेड सवालों के बहुत ही पॉजिटिव तरीके से जवाब देंगे। दोस्तों, शो को शुरुआत करते हैं, पर शो को शुरुआत करने से पहले जानते हैं डॉक्टर विजय दहीफले इनके बारे में।
डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, Pune, नवी Mumbai में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं।
चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में तो पता चल ही गया है। शो को शुरुआत करने से पहले ही आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब का रिसेंटली साउथ Mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू हुआ है, तो डेफिनेटली आप कुलाबा सेंटर विजिट करके सर की अपॉइंटमेंट लेके वहाँ विजिट करके बहुत ही पॉजिटिव तरीके से सर का कंसल्टेशन ज़रूर पा सकते हो। फिलहाल शो को शुरुआत करते हैं। सर हमारे साथ है। Sir, welcome to the show.
या नमस्ते।
सर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की, और सर आप हमेशा हमें अलग-अलग टॉपिक के ऊपर एक पॉजिटिव मार्गदर्शन करते रहते हो।
Sure. sure
आपको बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं सर, आपके व्हाट्सएप के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, आपके ईमेल के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं।
yeah.
हम भी जब ये वीडियोस हमारे सोशल मीडिया पे शेयर करते हैं, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, तो उसके कमेंट्स में भी बहुत सारे सवाल आते हैं।
Yeah.
तो आप ये सब की जांच करके पब्लिक डिमांड क्या है वो समझ के एक हमेशा अलग हट के टॉपिक लेके आते हैं, और ऐसे ही आज हट के टॉपिक आज आपके से लेके आए, जिसमें आज हम सर आपसे जानना चाहेंगे मुख मैथुन या फिर Oral sex में कॉन्डम का क्या रोल होता है उसके बारे में सर।
yes. Correct. Yeah. क्या होता है, Correct. या
तो सर सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, मुख मैथुन या फिर ओरल सेक्स ये क्या होता है बेसिकली, प्लीज़ उससे स्टार्ट करते हैं।
डेफिनेटली सुमित जी, आप काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आते हो। यहाँ पे जो हमारी सीरीज चल रही है सेक्स एजुकेशन, सेक्सुअल अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके अंतर्गत हम साइंटिफिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे ले रहे हैं। हमारे फ्रेम के अंदर रह के हमें इंफॉर्मेशन लेनी है जो सबके लिए यूज़फुल हो जाए और जो अपना लाइफस्टाइल जीने के लिए ईजी हो जाए। Time, place, person, condition, culture, safety और कंसेंटिंग एंड अपना ओन और नोन पार्टनर।
हम्म।
हम हमेशा देखते हैं खजुराहो है, एलोरा है, अजंता है, वहाँ पे हम शिल्प देखते हैं जो क्या दिखाते हैं अपने को, अपनी दिनचर्या कैसी रहनी चाहिए और अपने ओन और नोन पार्टनर के साथ कैसे एक्टिविटी करनी है।
हम्म।
मुख मैथुन या ओरल सेक्स एक ऐसा मैथुन है जहाँ पे हमें प्लेजर मिलने के लिए वो जो ऑर्गन है, मेल हो या फीमेल हो, उसे स्टिमुलेट करने के लिए जो ऑब्जेक्ट यूज़ किया जाता है यहाँ पे वो रहता है मुख या टंग है या लिप्स है, जिसकी वजह से क्या होता है वहाँ पे जो सेंसिटिव पार्ट है वहाँ पे स्टिमुलस होने से सामने वाला पार्टनर उद्दीपित होता है या उसे ऑर्गेज्म होता है।
हम्म। हम्म।
इसे कहते हैं मुख मैथुन, अपना ओन नोन और जिसकी कंसेंट हो और नॉन इन्फेक्टेड हो ऐसा पार्टनर हो तो ही।
डेफिनेटली सर, आगे का सवाल आपसे पूछना चाहूँगा सर, बेसिकली मुख मैथुन में, ओरल सेक्स में कंडोम्स का क्या रोल रहता है सर, उसके बारे में थोड़ा प्लीज़ बताइए।
श्योर या करेक्ट, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अपना पार्टनर इन्फेक्टेड है या इन्फेक्टेड नहीं है, उसे क्या इन्फेक्शन है क्या नहीं, इसकी इंफॉर्मेशन नहीं रहती है। बहुत बार सेक्सुअल हाइजीन, आपकी हाइजीन कितनी अच्छी तरह से मेंटेन है, आपके ऑर्गन कितने अच्छे क्लीन है, ये किसी को इतना इन्फॉर्मेशन आँखों देखने से ध्यान में नहीं आता है।
हम्म।
तो कंडोम या निरोध क्या करता है, उसके अंदर बैरियर लाता है, बैरियर लाके हमें प्रोटेक्ट करता है S T D, S T I और इन्फेक्शन से। ये सबसे बड़ा रोल होता है कंडोम का।
डेफिनेटली सर, इसी टॉपिक के ऊपर मैं और भी कुछ सवाल आपसे करना चाहूँगा, पर एक दर्शक का कॉल आया है कन्याकुमारी से, पीयूष जी हमारे साथ जुड़ गए, क्या हम ले सकते हैं?
या श्योर
यस सर, प्लीज आपका सवाल पूछे, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
श्योरली ले लो।
हेलो।
हाँ वो
जी बोलिए।
सर, मुख मैथुन से एड्स हो सकता है क्या?
ओके, यस जी सर प्लीज।
एक्सेलेंट। अपने टॉपिक को हम एक्सटेंड करेंगे। भाई सबको तो लगता है भाई सेक्सुअल एक्टिविटी करने से यानी पीनो वजाइनल सेक्स से अपने को एड्स हो जाता है, ऐसा नहीं है।
हम्म।
ऑर्गन को इन्फेक्शन कहाँ से होता है, उस कट हो, कोई जख्म हो, या गम्स में बहुत बार क्या रहता है, कुछ कट्स रहते हैं, लिप्स में कट रहते हैं और सामने वाला पार्टनर इन्फेक्टेड हो, सिर्फ सिफिलिस है, गोनोरिया है या इस तरह से बैक्टीरियल है या फंगल है या बहुत बार ऐसे एड्स जैसे ह्यूमन वायरस, ये भी इन्फेक्शन समझो सामने वाला पॉजिटिव हो और उसका कंटेंट उसके मुंह में कुछ क्रैक हो या वहाँ पे कुछ जख्म हो या जिससे वो कर रहा है उसको एचआईवी हो और उससे उसे कट हो गया, तो ऐसे केस में मुख मैथुन से भी श्योरली एचआईवी, एड्स या एनी अदर प्रकार का इन्फेक्शन हो सकता है।
हम्म।
इसलिए कंडोम यूज़ करना बहुत ज़रूरी है।
डेफिनेटली सर, अ, अभी ये फ़ोन कॉल आने से पहले हमने आपसे जाना कि मुख मैथुन में कंडोम का रोल क्या रहता है उसके बारे में, तो सर कंडोम के साइज़ का क्या रोल रहता है, थोड़ा प्लीज़ उसके बारे में भी हमें बताइए।
Sure sure definitely yes correct. Sumit ji, आपको लगता होगा ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जो हम कभी भी कोई भी हो जहाँ पे जब काउंटर पे जाते हो कंडोम लेने के लिए, बस जो ये कंडोम चाहिए बस दे दो, ले लिया, छुपा के रैपर में डाल के ले लिया।
हम्म। हम्म।
कभी उसकी साइज़ देखी है क्या नहीं देखी है, कभी उसके अंदर कोई डायमेंशन देखा है क्या नहीं देखा है। तो ऐसा कतई नहीं करना चाहिए। क्यों? हर एक की पेनाइल साइज़ अलग है, कंडोम में भी लार्ज है, मीडियम है, ऐसे साइजेस रहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
समझो थोड़ा ढीला कंडोम आ गया तो क्या होगा, तो उसके बाजू से इजैकुलेशन होने के बाद इवन मुख मैथुन में भी उसका इलेक्ट हो गया तो लीक होता है और लीक होके वहाँ पे इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं। ओवर टाइट फिटिंग हो गया तो उसके कट होने के चांसेस रहते हैं या स्किन को डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। तो खुद का एक जजमेंट लेके और हम एक दो बार यूज़ करके ऐसा जजमेंट हम बता नहीं सकते, कभी लार्ज लेके देखा है, कभी स्मॉल लेके देखा है, तो ऐसे करने से आपको ध्यान में आता है और डेफिनेटली साइज मैटर करता है इन्फेक्शन प्रिवेंट करने के लिए, एस टी डी या एस टी I रोकने के लिए।
हम्म। हम्म। डेफिनेटली सर, आगे बढ़ते हुए वापस क्वेश्चन आंसर्स के ऊपर आते हैं।
या
अ, जैसे भी आपने अभी बताया कॉन्डम के साइज़ के बारे में, तो वैसे ही सर, अ, कॉन्डम के साथ साथ ल्यूब्रिकेंट का ये मुख्य मैथुन में क्या रोल रहता है, प्लीज़ थोड़ा उसके बारे में बताइए।
यस, साइज के बारे में, या यस डेफिनेटली। अभी आप पूछते हो भाई मुख मैथुन तो करना और लुब्रिकेंट का क्या रोल है, बहुत बार क्या आता है, ये लेटेक्स मटेरियल है या पॉलीयूरेथेन मटेरियल है, उसका एक स्मेल आता है और बहुत बार पार्टनर का स्मेल पसंद नहीं होगा तो हम कुछ फ्लेवर्ड है, कुछ स्ट्रॉबेरी है या कुछ चॉकलेट फ्लेवर, उसके ऊपर हम ट्राई करते हैं करने का।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट ये है, ऐसे केस में कुछ कारणवश आपके टंग से या तुम्हारे टीथ से कुछ डैमेज हो गया तो उसे आपको ध्यान में आना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
और जब आप ओरल सेक्स से वजाइनल सेक्स में कन्वर्ट हो रहे हो उस वक्त कतई वो कंडोम यूज़ नहीं करना है, कंप्लीट रिमूव करना है और दूसरा नया कंडोम लेके एक्टिविटी करना है अपने सेफ्टी के लिए।
हम्म। डेफिनेटली सर, एक और एक्चुअली दर्शक का कॉल आया है विशाखापट्टनम से, पायल जी हमारे साथ जुड़ी है, क्या हम ले सकते हैं?
श्योर, श्योर, डेफिनेटली, या
यस मैडम, आपका सवाल पूछिए, आपका फ़ोन कनेक्ट हुआ है।
Hello sir.
हाँ बोलिए।
जी बोलिए।
सर फीमेल कंडोम होता है क्या और वो कैसे यूज़ करते हैं?
एक्सेलेंट।
ओके
ये तो हम मेल के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, भाई फीमेल में भी होता है क्या?
जी।
ये नॉलेज रहना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये पता ही नहीं है फीमेल कंडोम रहता है। ऐसे केस में सेम कोई ऐसा एक शीट रहता है रुमाल के जैसा, और वो शीट वो भी समझो ये रहेगा तुम्हारे लैटेक्स का या पॉलीयूरेथेन का, उसे कट नहीं करना है सीजर से तो डैमेज बचाने के लिए। और ऐसा फिर कंडोम अपने हाथ से वॉशिंग करके जहाँ पे नेल ना हो, स्टराइल फिंगर से उसे हमें वजाइनल एरिया में वो उसे रखना है और एक्टिविटी होने के बाद सेफली बिना कुछ एरिया टच किए उसे निकालना है। तो डेफिनेटली फीमेल्स भी ये कंडोम सेफली यूज़ कर सकते हैं।
डेफिनेटली सर, वापस एक बार क्वेश्चन आंसर्स के ऊपर आते हैं सर।
श्योर,
व- हम बात कर रहे हैं मुख्य मैथुन में कंडोम का क्या-क्या उपयोग हो सकता है, रोल हो सकता है उसके बारे में।
या करेक्ट, श्योर,
तो सर मुख्य मैथुन में एन नाइन कंडोम का क्या रोल होता है, प्लीज़ थोड़ा उसके बारे में बताइए।
यस करेक्ट। अभी एन नाइन, एन नाइन सबको सुन के कोरोना ही ध्यान में आ जाता है, एन नाइन का मास्क, लेकिन ये एन नाइन अलग है।
हम्म, हम्म। जी।
नॉनऑक्सीथिलीन एक ऐसा एलिमेंट है जिसको बहुत बार क्या रहता है, स्पर्मिसाइडल यानी स्पर्म को वो किल करता है।
ओके। हम्म।
ऐसे कुछ एजेंट्स रहते हैं उसे बोलते हैं एन नाइन। और ऐसे वाले एलिमेंट भाई जिसको प्रेगनेंसी रखनी है, प्रेगनेंसी प्लान करनी है, ये लोगों ने ये टाइप का कंडोम नहीं यूज़ करना है।
हम्म।
बहुत बार ये मटेरियल से इरिटेशन ऑफ माउथ, माउथ में कुछ कट होगा तो वहाँ पे भी कुछ इंजरी हो सकती है। तो एक ही कहूँगा कि ऐसी एन नाइन वाले condom as far as possible avoid करना चाहिए, जिसे प्रेगनेंसी करना चाहिए उसे।
डेफिनेटली सर, एक आखिरी और सबसे अहम सवाल आपसे करना चाहूँगा।
श्योर
सर, मुख मैथुन में डेंटल डैम्स का क्या रोल होता है, प्लीज़ थोड़ा उसके बारे में बताइए।
डेफिनेटली मुझे काफ़ी अच्छा क्वेश्चन लिया है आपने, लेकिन इसके ऊपर मैं कंप्लीट अलग टॉपिक लेने वाला हूँ क्योंकि ये सेपरेट टॉपिक है।
Thank you.
डेंटल डैम काफ़ी लोगों को तो पता ही नहीं है भाई लिकिंग करना है, भाई ओरल सेक्स करना है, वहाँ पे किसको पता है सामने वाले के क्या हाइजीन है। ऐसे केस में एक डेंटल डैम ऐसा रहता है कि सिलिकॉन या पॉलीयूरेथेन का टोटल कवर रहता है और वो कवर आइदर हमें फीमेल पार्टनर के ऊपर या ओरल कैविटी में रखना है, जिसकी वजह से एक्ट करते वक्त कोई इन्फेक्शन हो या किसी प्रकार का कोई इंजरी उसे न होना चाहिए, इसलिए भी उसे काफ़ी फिटिंग अरेंजमेंट्स रहते हैं।
Hmm
तो इसे कहते हैं डेंटल डैम।
hmm
उसके और क्या प्रकार है क्या नहीं हम बाद में और देखेंगे, लेकिन फ्रेंड्स एक ही ध्यान में रखो, अपने पार्टनर की कंसेंट, नॉन इन्फेक्टेड पार्टनर, अपना ओन पार्टनर और जो खुद होके विलिंग है जिससे उसे एंजॉयमेंट आ रहा है, ऐसे केस में ही इस प्रकार का जो है मुखमैथुन आप कर सकते हो।
hmm
सेफ्टी के लिए कंडोम यूज़ करना बहुत ज़रूरी है।
definitely sir, thank you so much, आपने ये सारी चीज़ें हमारे साथ शेयर की।
या।
पर सर समय की थोड़ी सी पाबंदी, इसलिए आज के एपिसोड में हमें यहीं पे रुकना पड़ रहा है। पर दर्शकों, आप भी डॉक्टर साहब की सलाह ले सकते हो। आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप देख रहे हो उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो। और आपके लिए खुशखबरी ऐसी है कि डॉक्टर साहब का रिसेंटली साउथ Mumbai में, दक्षिण Mumbai में कुलाबा में नया सेंटर शुरू हुआ है। तो डेफिनेटली आप कुलाबा सेंटर में सर की अपॉइंटमेंट लेके बहुत ही पॉजिटिव कंसल्टेशन ज़रूर पा सकते हो। चलिए दोस्तों, आज के शो में समय हो चला है यहीं पे रुकने का। शुक्रिया।